पापा की भक्ति में लीन हो चुके हैं। saas bahu aur betiyaan आज पहुंचा है सीरियल अनुपमा में डॉली का किरदार निभाने वाली एकता के घर पर। भाई इन्होंने भी बड़े ही दिल से अपने बप्पा का स्वागत किया है। तो आइए एकता से ही जानते हैं इस साल क्या कुछ है खास, कैसे हैं इस साल के उनके गणपति बाप्पा।
एकता के घर भी पधार चुके हैं गणेशा और गणेशा की भक्ति में लीन है एकता भी। और एकता, इस बार क्या कुछ खास, पहले तो अरेंजमेंट्स की बात करें और फिर मुरादों की बात करेंगे। तो द-, जो गणपति की मुहूर्त, मुहूर्त जो चूज करने की प्रोसेस थी,
जो गणपति की मूर्ति चूज करने की जो प्रोसेस थी इस बार, तो ये मैंने एक्चुअली, अ, सोशल मीडिया पे मैंने एक मूर्ति देखी और ऐसे मन में बैठ गई वो, अ, फेस जो बप्पा का होता है। तो नॉर्मली जब मूर्ति चूज करता है तो हम लोग आईज और face, that is the main thing. तो आंखें बोलनी चाहिए और फेस थोड़ा सा वो चबी वाला होना चाहिए। तो मुझे इतना मन में बैठ गई ये मूर्ति, मैं सब जगह गई, मैंने बोला मुझे ये वाली मूर्ति चाहिए, ये वाली मूर्ति चाहिए, सब। एंड this particular Murthy, a, apparently इस बार बहुत डिमांड में थी। तो बोले नहीं ये सब बुक हो चुके हैं, आपको नहीं मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा। नॉर्मल मैं अंधेरी में रहती हूँ, तो अंधेरी के सा-, सारे जगहों पर मैं जाके ये मूर्ति, मैंने बोला भैया प्लीज़ मुझे ऐसी वाली मूर्ति दे दीजिए, नहीं हुआ। मैं गोरेगांव में इस बार गई हूँ और वहाँ पे, अ, मुझे ये मूर्ति मिली है। सो फाइनली मैं एक्चुअली बहुत जतन की है इस बार, <laughs> सब जगह जा जाके फाइनली गोरेगांव से हमें जो हमें पसंद थी, मन पसंद, वो मूर्ति हमने सिलेक्ट की बप्पा की। और, अ, फिर इस बार white and pink and gold theme है। बप्पा ने वाइट कपड़े पहने हैं, अ, वाइट और पिंक कॉम्बिनेशन के। फिर मैं गई, अ, मुझे बहुत मज़ा आता है और बहुत अच्छा लगता है, अ, बप्पा को सजाना, बैकग्राउंड ये सब मैं खुद I believe कि मैं खुद सजाऊं सब। तो मैं गई मार्केट, मेरी एक थीम थी कि मैं फेदर्स लेकर आई, वो साफा बनवा के फेदर्स करवाना, ज्वेलरी हो गई, ये हो गया, थोड़ा सा एक कुछ फिनिशिंग टचेस देना, तो ये सब, uh, is all a part of it. And Bappa बहुत सुंदर लग रहे हैं, I am glad मेहनत सफल हुई। एंड बैकग्राउंड की बात करें तो हर साल मैं एक थीम रखती हूँ। अ, पिछले साल बप्पा जी एलिफेंट पे बैठे थे तो एक फॉरेस्ट थीम रखी थी। उसके पहले चाँद पे बैठे थे तो मैंने लैंटर्न से खुद अपने हाथों से क्लाउड्स बनाए थे। तो इस बार इतने ऐसे क्यूट और काम पीसफुल वाला फीलिंग है बप्पा का। So then I gave it this touch and मुझे personally lotus I really like, तो मैंने वो लोटस वाली फील रखी है and gold and pink was my theme this time.
जैसे कि बप्पा के अ, कैप पे जैसे फेदर है, वैसे ही बप्पा ने अ, एकता को भी ब्लेस्ड रखा है हमेशा और इतने सीरियल्स जो है उनकी कैप में है, तो द- क्या कुछ बोलेंगी मतलब
हाँ, एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली। मतलब uh, सच में मतलब बप्पा जब भी आते हैं ही सीज टू इट के uh, मतलब सब अच्छा ही चलता रहे।
टीवी जर्नी जो है आपकी?
एंड स्पेशली ऐसा होता है बप्पा जब आने वाले होते हैं ना तब समहाउ uh, अच्छे न्यूज़ मिलते हैं, अच्छी चीज़ें होती है and that has always been there इतने सालों में।
तो इस बार भी कुछ न्यूज़ आ चुकी है मतलब।
Wait and watch.
अच्छा, बचपन की कितनी यादें ताज़ा हो जाती है बप्पा आते थे जब बचपन में बच, अ, आते थे तब कैसे सेलिब्रेट करते थे?
बचपन में सो, बचपन का तो मुझे uh, एक फॉन्ड मेमोरी है। हमारे घर पे तो नहीं आते थे, सो I am a Jain, तो हमारे ब- अ, गणपति अ, के टाइम पे पर्युषण चलते हैं, तो बिल्डिंग में गणपति बप्पा आते थे और बिल्डिंग में मतलब सारे बच्चे अ, दस दिन होते थे, दस दिन हर एक फ्लैट मेंबर कुछ ना कुछ एक नई डेलिकेसी, एक दिन छोले हैं किसी के यहाँ से, एक दिन पाव भाजी है, तो as kids we used to get so excited. और जिस दिन विसर्जन होता था अ, उस दिन फैंसी ड्रेस कंपटीशन होता था, डांस कंपटीशन होता था, हाउजी होती थी। तो ये सारी मेमोरीज है कि अरे कौन क्या परफॉर्म, आज मुझे ये मिलेगा, हाउजी में मुझे फर्स्ट वो मिलेगा, फुल हाउस मिलेगा। तो ये सारी मेमोरीज है बिल्डिंग के गणपति की। So def Ganpati is always been like हाँ मज़ा है, this is like full fun. हमारे घर में यहाँ पर uh, Ganpati is celebrated as grand as Diwali. लोगों के यहाँ दिवाली की सफाई होती है, हमारे यहाँ गणपति की सफाई होती है, वैसे हो जाता है। तो गणपति बप्पा आने वाले होते हैं तब से हमारी दिवाली शुरू हो जाती है।
तो, अ, गणपति बप्पा का अगर कहे फेवरेट भजन या कोई आरती, अगर अ, कौन सा गाना याद आता है?
मेरा पर्सनल फेवरेट सुख करता दुख हरता है, तो मैं मतलब आ, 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 आज नहीं बोलना, गला ही बैठा हुआ है, बट सुख करता दुख हरता आई मतलब बहुत मुझे पीसफुल लगता है वो आरती। और अ, आज भी मतलब आरती वक्त मैंने बोला यही वाली आरती बजाना। <laughs> तो
तो द- एकता है और अ, मतलब अ, कहे गुजराती के घर पे अगर बप्पा आए हैं और सामने गरबा ना हो तो ऐसा तो बप्पा के आगे
हम नवरात्रि के दिन बप्पा <laughs> करेंगे ना गरबा। बप्पा गुजराती के दिन आए हमारे यहाँ, श्रीखंड, रोटी, लड्डू गुजराती।
दिखा दीजिए।
हम लोग जब भी अ, आरती के पहले घर पे अ, जो खाना बनाते हैं बप्पा को भोग लगाते हैं। और ये मेरा मतलब एक ये है, मैं छोटी सी रोटी लाइक अ मिनी थाल बप्पा के लिए सजाते हैं एंड uh, फिर अ, आरती करते हैं। तो yes, this is like special for Bappa.
तो इस बार क्या स्पेशल, अ, कुछ खास मुराद जो है?
मांगी बप्पा से?
मांगते कुछ नहीं, बप्पा को सब पता है, हम बस बोलते हैं बप्पा आपको सब पता है, कुछ मांगने की ज़रूरत नहीं और बस ब्लेस करते हमें।
तो जाते जाते हो जाए बप्पा का जयकारा एक बार फिर से।
गणपति बाप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया।
हम तो लेकर ही आते हैं आपकी ज़िंदगी में 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप यही वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें और अब तो आप अपने व्हाट्सएप पर भी जाकर हमें फॉलो कर सकते हैं। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan. तो एक साथ कहते हैं गणपति बप्पा मोरया।